हिमाचल प्रदेश्ट ने आज एक प्रधान सेवक के नाते ही नहीं बलकि एक परिवार के सदस्ट के नाते भी मुझे गर्व का आउसर दिया है मैंने छोटी-छोटी सुविधाओं के लिए संगर्ष करते हिमाचल को भी देखा है और आज विकास की गाता को लिख रहे हिमाचल को भी देख रहा हूँ यह सब कुछ देवी देवताओं के आशिरवाद से हिमाचल सरकार की कर्म कुशलता से और हिमाचल के जन जन की जागरुकता से संबव हो पाया है मैं फिर एक बार जिन जिन से मेरा समवाद करने का आउसर मिला और जिस प्रकार से सबने बाते बताई इसके लिए मैं उनका तो आभार व्यक्ते करता हूँ मैं पूरी टीम का आभार व्यक्ते करता हूँ हिमाचल ने एक टीम के रुप में काम करके अब्धुत सिद्धी प्राप्त की हैं, मेरी तरब से आप सब को बहुत बहुत शुप काम ना है। संसद में हमारे साथी और भारतिय जनता पार्टी के राश्त्रिय अद्यक्ष हिमाचल काही संतान श्री जगत प्रकाश नडड़ा जी, केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी श्री अनुराग ठाकुर जी, संसद में मेरे साथी और हिमाचल भाजपा अद्यक्ष त्रिमान सुरेश कश्यप जी, अन्य सभी मंत्री गण, सांसद गण और विधायक गण, पंचायतों के जन प्रतिनी दी और हिमाचल के मेरे प्यारे भाई और भेनों, सो वर्ष की सबसे बड़ी महामारी, सो वर्ष में ऐसे दिन कभी देखे नहीं है, सो वर्ष की सबसे बड़ी महामारी के विरुद, लड़ाई में हिमाचल प्रदेश, चेम्पियन बनकर के सामने आया है, हिमाचल भारत का पहला राज्य बना है, जिसने अपनी पूरी एलिजिबल आबाधी को कोरोना टिके की कम से कम एक डोज लगा ली है, यहीं नहीं, दूसरी डोज के मामले में भी हिमाचल लगभग एक तिहाई आबाधी को पार कर चुका है, साथियों, हिमाचल के लोगों की इस सफलता नहीं, देश का आत्म विश्वाद भी बढ़ाया है, और आत्म निर्वर होना कितना जरूरी है, यह भी याद दिलाया है, सबको वैक्षिन, मुप्त वैक्षिन, 130 करोड भारतियों के इसी आत्म विश्वार और वैक्षिन में आत्म निर्वरता का ही परनाव है, भारत आज एक दिन में सवा करोड टीके लगाकर रिकॉर्ड बना रहा है, जितने टीके भारत आज एक दिन में लगा रहा है, वो कई देशों की पूरी आबादी से भी ज़्यादा है, भारत के टीका करण भ्यान की सबलता प्रतेग भारत वासी के परिश्रम और पराक्रम की पराकाश्ठा का परणाव है, जिस सबका प्रयाश, सबका प्रयाश की बात मैंने पचतरवे स्वतंतरजा दिवस पर कही थी, लाल कीले से कही थी, मैं कहता हूँ ये उसी का प्रतिविम है, हिमाचल के बाद सिक्कीम और दादरा नगर हवेली ने शत्प्रतिशत पहली डोज का पड़ाव पार कर लिया है, और अनेक राज्जी इसके बहुत निकट पहुँच भी गए हैं, अब हमें मिलकर ये प्रयास करना है, कि जिनोंने पहली डोज ली हैं, वो दूसरी डोज भी जरूर लें, भावियों और भेनों, आत्म विश्वात की यही जड़िबुट्टी, हिमाचल प्रदेश के सबसे तेज टिकाकरन अभियान का भी मूल है, हिमाचल ने खुद की ख्षमता पर विश्वास किया, अपने स्वास्त कर्मियों और भारत के वैज्ञानिकों पर विश्वास किया, ये उपलब्दी, अपने सबी स्वास्त कर्मियों, आशाक कारकरता, आंगनवाडी कारकरता, शिक्षक और दूसरे तमाम साथियों के बुलंद होसले का परणाम है, आरोग के ख्षेत्र से जुड़े हुए लोगों की तो मेहनत है, डॉक्टर हो, परामेडिकल स्टाफ हो, बाकि साहायक हो, सबकी मेहनत है, इसमें भी बहुत बड़ी संख्या में हमारी बहनों की विशेश भूमिका रही है, अभी थोड़ी देर पहले, फील्ट पर काम करने वाले हमारे तमाम साथियों ने, विस्तार से बताया भी, कि उन्होंने किस प्रकार की चुनोतियों का सामना किया है, हिमाचल में वो हर प्रकार की मुश्किलें थी, जो टिका करण में बादक सिद्ध होती है, पहाडी प्रदेश होने के नाते, लॉजिस्ट्रिक की दिक्कत रहती है, कोरोना के ठीके की स्टोरेज और टांसपोर्टेशन तो और भी मुश्किल होती है, लेकिन जैराम जी की सरकार ने जिस प्रकार की व्यवस्ताइं विक्सित की जिस प्रकार स्थित्यों को संभाला वो सचमुच में प्रसमस नहीं गया है इसलिए हिमाचल ने सबसे तेज टिका करन टीके की बैस्टेज किये बिना यह बहुत बड़ी बात है इस काम को सुनिशित किया है साथियों कठीन बौगोलिक परिस्तित्यों के साथ साथ जन समवाद और जन भागिदारी भी टीका करन की सफलता का बहुत बड़ा पहलू है हिमाचल में तो पहाड के इर्दगिर्द बोलियां तक पुरी तरह से बदल जाती है जादातर हिस्सा ग्रामीन है जहां आस्था जीवन का एक अठूट हिस्सा है जीवन में देवी देवताओं की भावात्मक उफस्तिती है थोड़ी देर पहले कुलू जिला के मलाना गाउं की बात यहां हमारी बहन से ने बताई मलाना ने लोकतंत्र को दिशा देने में पुर्जा देने में हमेशा से एह भूमिकारी भाई है वहां की टीम ने विशेश कैम्प लगाया स्तार्स पैंज से टीके का बॉक्स पहुंचाया और वहां के देव समाथ से जुड़े महत्वपुन व्यक्तियों को विश्वास में लिया जन भागीदारी और जन समभात के ऐसी रणदिती शिमला के डोडराकार कांगणा के छोटा बड़ा भंगाल किन्नोर लाहोर्स पिती और पांगी भरमोर जैसे हर दुर्गम खेत्र में भी काम आई साथियों मुझे खुशी है कि लाहोर्स पिती जैसा दुर्गम जिला हिमाचल में भी शत्र प्रतिशत पहली डोड़ देने में अग्रणी रहा है यह वो खेत्र हैं जो अटल टनल बनने से पहले महिनों महिनों तक देश के बाकी हिस्सों से कटा रहते थे आस्ता, सिक्षा और विज्ञान मिलकर कैसे जीवन बदल सकते हैं यह हिमाचल ने बार बार कर दिखाया है हिमाचल वाश्यों ने किसी भी अफ़ा को किसी भी अपप्रचार को टिकन नहीं दिया हिमाचल इस बात का प्रमाण है कि देश का ग्रामिन समाच किस प्रकार दुनिया के सबसे बड़े और सबसे तेज टिका करन अभियान को ससक्त कर रहा है साथियों, तेज टिका करन का लाप हिमाचल के तुरिजम उद्योग को भी होगा जो बड़ी संख्या में युवाओं के रोजगार का माध्यम है लेकिन जान रहे, मास और दोगज की दूरी का मंत्रा हमने टीके के बावजूद भूलना नहीं है हम तो हिमाचल के लोग हमें मालूम है स्नोफल बंद हो जाता है उसके बावजूद भी हम जब चलने के लिए निकलते हैं तो बराबर समल समल करके पैर रखते हैं हमें पता है ना स्नोफल बंद होने के बाद भी समल करके चलते हैं बारिज के बाद भी आपने देखा होगा बारिज बंद हो गई होगी ठाता बंद कर दिया लेकिन पैर समल के रखते हैं वैसे ही इस कोराना महामारी के बार जो बातों को समालना है वो समालना ही है। कोरोना काल में हिमायचल प्रदेश बहुत से युवाओं के लिए वर्क फ्रम होम, वर्क फ्रम एनिवेर इसका पसंदीदा डेस्टिनेशन बन गया। बहतर सुविधाओं, शहरों में बहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी का हिमायचल को बहुत लाब मिल रहा है। भाई और भेनों, कनेक्टिविटी से जीवन और आजिविका पर कितना सकारात्मक असर पड़ता है। यह इस कोरोना काल में भी हमायचल प्रदेश ने अनुफव किया है। कनेक्टिविटी चाहे रोड की हो, रेल की हो, हवाई कनेक्टिविटी हो, या फिर इंटरनेट कनेक्टिविटी आज देश की ये सबसे बड़ी प्राक्फिकताय हैं। प्रधान मंत्री ग्रामिन सडक योजना के तहट आज आज दस घरों वाली बस्तियां भी सडकों से जूड रही है। हमायचल के नेशनल हाईवे चावड़े हो रहे हैं, ऐसी ही ससक्त होती कनेक्टिविटी का सीधा लाब परियर्टन को भी मिल रहा है। देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर